हमारे देश में मुस्लिम महिलाएं के जो हैं सेवन नए अधिकार दे दिए गए हैं और ये अधिकार अगर आज आप जानेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे कि आखिर ये नए अधिकार कौन हैं। तो चलिए समझते हैं। आप देखें कि जो मुस्लिम का कानून है वो कहीं ना कहीं जो हिंदू लोग हैं उसके कानून से अलग है, डिफरेंस है। आखिर जो मुस्लिम का कानून है या उसमें बहुत सारे ऐसे नियम हैं जो मुस्लिम उसके लिए muslim personal law है। अब यहाँ पर जो सवाल उठता है कि देखें जो सेवन नए अधिकार दिए गए उसमें क्या ये अधिकार क्या ये अधिकार पहले से दूसरे धर्म के लोगों को मिला हुआ था या जो है ये नया अधिकार सभी के लिए। सबसे पहले आपको पता होगा कि एक कानून बनाया गया पहले, उस कानून का यहाँ पर जो नाम है ये मुस्लिम महिला महिला ये कानून ऐसा नहीं है कि अभी बना है, पहले से भी है, लेकिन अब उसको जो है जब एक तरह से उसका संशोधन हो जाता है, उसमें नियम में बदलाव हो जाते हैं, तो मुस्लिम महिला अधिनियम दो है ना उन्नीस दो हजार उन्नीस जो है इसमें क्या किया गया था, इसमें एक जो है नियम लाया गया था विवाह अधिकार संरक्षण, ठीक है, अधिकार संरक्षण। अब इसमें क्या किया गया कि तीन बार जो तलाक बोला जाता था, यानी तीन तलाक बोलकर वैवाहिक संबंध जो है, एक तरह से वैवाहिक रिश्ता जो है उसको खत्म करने का जो प्रावधान था उसको क्या किया गया, उसको उसको एक तरह से खत्म कर दिया, उस नियम को खत्म कर दिया। मतलब पहले क्या था कि पहले तीन तलाक बोलकर जो है जो वैवाहिक रिश्ता होता है, जो संबंध हुआ, उसको खत्म करने का एक प्रथा था, वो आप कह सकते कह सकते हैं। अब वो प्रथा नहीं, अब कानून। अगर आप जो है एक तरह से ये कार्य फिर करेंगे, है ना, कानून का अगर उल्लंघन करेंगे तो आपको सजा भी हो सकता, मतलब आपको जेल जाना पड़ सकता है। यानी अगर आप, इसलिए कि अब ये कानून है ही नहीं, अब तो आपको प्रोसेस से गुजरना होगा। अब तीन तलाक का कोई कानून है नहीं, ठीक है, तो अब तो ये प्रोसेस सबसे पहले जो है, जो प्रोसेस है उससे आपको गुजरना होगा। अब चलते हैं और समझते हैं उस नए अधिकार के बारे में, जो अधिकार यानी इनके लिए है, क्या ये अधिकार अगर मिलता है तो इनको फायदा होगा या नुकसान होगा, वो भी समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन हम आपको बता दें कि अगर जो नए अधिकार हैं उसमें सबसे पहले अगर ये देखा जाए कि जो मुस्लिम महिलाएं हैं उनकी राय क्या है, तो आप जो है इस कानून के पक्ष में जो है, बहुत लोग क्या डर से बोलना भी नहीं चाह रहे होंगे, तो पक्ष में जो है यानी ये सेवेंटी वन ट्वेंटी वन के अप्रोक्स लोग हैं, और जो पक्ष में नहीं है, पक्ष में जो है नहीं है, आ, तो वो यहाँ पर जो है 29% है। तो आप समझ सकते हैं कि पक्ष में जो है जो नियम अधिकार दिए गए हैं उस पक्ष में जो है काफ़ी मुस्लिम महिलाएं हैं। सबसे पहला जो नया अधिकार मिलने वाला है कि जितनी भी एक तरह से होंगे, है ना, मुस्लिम महिलाएं सभी के लिए या हिंदू महिलाएं सभी के लिए जो है, सभी के लिए लिए एक कानून होगा, एक कानून होगा। ये बात आप समझ लें, सभी के लिए क्या होगा, एक कानून होगा। पहली बात ये महत्वपूर्ण बात है कि सभी के लिए एक कानून होगा। दूसरा जो सबसे बड़ा, ये तो ये अधिकार की ना सबके लिए एक कानून है, ठीक है। अभी भी अगर बात करें जो हमारे देश में सभी के लिए एक कानून है, अगर मामला जो है एक तरह से अप, आपराधिक मामला है, क्रिमिनल केस है, उस केस में क्या होता है, सभी के लिए एक ही कानून है, है ना। अब अगर कोई अपराध करता है, ठीक है, अगर कोई अपराध जो है अगर करता है करता है तो उसमें यह नहीं देखा जाता है कि अपराध करने वाला जो है वो हिंदू है या मुस्लिम है, ठीक है, उसके लिए समान कानून है और सजा भी जो है वो समान है। तो इसीलिए यहां पर जो है सभी के लिए क्या कर दिया गया, एक कानून कर दिया गया। दूसरा जो नया अधिकार प्राप्त है कि जो महिला है, ठीक है, महिला और और पुरुष जो है, पुरुष को जो है संपत्ति में बराबर का हक मिलेगा। यानी क्या मिलेगा, जो संपत्ति है, संपत्ति में बराबर में बराबर का हक, बराबर का हक। तो जितनी भी संपत्ति होगी, पिता की होगी, दादा की होगी, और वो संपत्ति घर मकान है, दुकान है, गाड़ी है, पैसा है, किसी प्रकार का कोई एफडी है, एक तरह से सोने हैं, मतलब जो जेवर है घर में, खेती वाली जमीन है, जायदाद है, जो भी है, सभी जो है मुस्लिम और पुरुष के अगर संपत्ति की बात करें तो दोनों क्या होगा, बराबर होगा। यानी मुस्लिम परिवार में अगर कोई बेटा है तो उसका भी उतना हक होगा जितनी अगर मुस्लिम परिवार में वो बेटी है तो उसका जो हक होगा, दोनों का हक बराबर होगा। ये कहता है हमारा कानून। यानी अगर अधिकार ये प्राप्त होता है तो ये अधिकार जो है वो मिलेगा। अभी वर्तमान में ये अधिकार पहले से जो है हिंदू लॉ के जो है हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के तहत हिंदू लोगों को पहले, ठीक है। तीसरे अधिकार के बात करेंगे कि जो सबसे बहुत महत्वपूर्ण बात है वो है कि यहाँ पर जो मर्द हैं कहीं मुस्लिम में, उनकी जो कानून है, उनका जो लॉ है, मर्दों की चार शादी का जो है यहाँ पर शादी का एक अधिकार प्राप्त है। ये अधिकार जो है यानी अगर देखा जाए तो ये एक अधिकार भी जो है वो खत्म हो जाएगा। यानी यहाँ पर है ना, यहाँ पर आप लिख देते हैं खत्म हो जाएगा ये अधिकार कि महिला जो मर्दों की चार शादी वाला अधिकार है तो वो अधिकार जो है अब यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। यानी आप जो है बिना तलाक के आप दूसरी शादी जो है नहीं कर सकते हैं। आप अगर तलाक देते हैं, तलाक के लिए भी तीन तलाक जो है वो कानून नहीं है अब, तो आपको एक प्रोसेस के साथ तलाक देना होगा। तलाक देने के बाद आपको उसका गुजारा भत्ता देना होगा, तब आप दूसरी शादी कर सकते हैं। और दूसरी पत्नी को भी अगर आप तलाक देंगे तब आप तीसरी शादी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप तलाक देते हैं नियम कानून को Follow करते हुए तो साथ में आपको गुजारा भत्ता जो जीवन यापन का खर्च है वो भी देना पड़ेगा। तो साफ साफ यानी मर्दों की शादी जो है वो कब होगा, ये शादी होगी तलाक के बाद, ठीक है, तलाक के बाद जो होगा उनकी शादी होगी, बस ये बात स्पष्ट समझ लें। अब यहाँ पर गोद लेने का जो है एक तरह से गोद लेने का यहाँ पर भी प्रथा है। गोद लेने में जो है यहाँ पर धर्म तो का एक तरह से जो अभी वर्तमान में क्या होता है कि गोद लेने में जो धर्म का रोल की बात अगर करेंगे तो हिंदू धर्म में लोग अडॉप्ट करते हैं, वो कानून है। लेकिन यहाँ पर जो है पहले से अब, लेकिन बाद में क्या होगा कि ये जो है इस मुस्लिम धर्म में जो है इस मुस्लिम धर्म में मुस्लिम महिलाओं के साथ भी या मुस्लिम धर्म के जो लोग हैं उनको भी ये अधिकार जो है मिलेगा गोद लेने का। यहाँ पर जो है अधिकार की बात यहाँ पर जो है ये एक अधिकार प्राप्त होगा कि गोद लेने का भी यहाँ पर एक अलग नियम कानून होगा, आप जो है ले सकते हैं। साथ में एक तरह से ये यहाँ पर फिफ्थ जो है, ठीक है, ये हो जाएगा क्या, वसीयत, एक तरह से वसीयत, वसीयत का अधिकार, ठीक है, यानी वसीयत भी जो है हो सकता है सभी में इच्छा अनुसार अगर जो है वो वसीयत पॉसिबल है तो बिल्कुल वसीयत होगा, ठीक है। तो और साथ में यहाँ पर देखें कि जो शादी का उम्र है, अब देखें ये अभी अब अगर इस पे ठोस नियम लगाए जाते हैं तो ये दोनों में जो है शादी का उम्र में भी जो नए नियम है, नए कानून है, और उसमें संशोधन किया जा सकता है कि दोनों के लिए एक समय सीमा जो है वो बढ़ा दिया जाएगा ताकि आप उसी एज में जाकर जो है शादी करेंगे, अन्यथा वो शादी जो होगा वो इलीगल माना जाएगा। तो ये अभी सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, समझने वाली बात है। और उसके साथ साथ जो है यहाँ पर कि शादी की उम्र के साथ है कि पहली जो पत्नी है, ठीक है, पहली पत्नी के यहाँ पर तलाक तलाक के बाद जो है वो शादी होगी। तो समान नागरिक संहिता यानी जो है जो कानून है उसकी बात करेंगे, यूसीसी की बात कर रहे हैं। तो यूसीसी अगर आता है तो मुस्लिम महिलाओं को ये जो है ये सबसे बड़ा अधिकार जो है ये प्राप्त होने वाला है। कहीं ना कहीं पूरा सर्वेक्षण भी जो किया गया है ना, एक तरह से सभी, सभी के सर्वेक्षण को देखते हुए ये रिजल्ट प्राप्त हुआ है कि लगभग 70-71% जो महिलाएं हैं वो ये सभी नियम के महिलाएं हैं वो ये सभी नियम के को जो है सपोर्ट कर रही है और उसके अलावा जो महिलाएं हैं वो एक तरह से नहीं कर रही है। तो जो भी रीजन रहा होगा, बहुत लोगों को बहुत नियम अच्छा लगता है, बहुत लोगों को नहीं लगता है, लेकिन ये सब जो आपके अधिकार हैं इस, इस कानून को जो है लाने का एक तरह से पूरा विचार किया जा रहा है और जल्द से जल्द जो ये कानून यानी समान, समान नागरिक संहिता सभी के लिए समान कानून जो है वो देखने को मिल सकता है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं।